नमस्कार दोस्तों, मैं RahulShastri स्वागत करता हूं आपका। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे ऊंच और नीच के ग्रहों के ऊपर, इनका ज्योतिष में क्या महत्व है, ऊंच और जो नीच के ग्रह होते हैं उनका आपके ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है। सरल तरीके से कम शब्दों में आपको बताने जा रहा हूं। दोस्तों आप अपने ज्योतिष सिखाने की श्रृंखला को जारी रखते हैं। जैसे कि मैं आपको बाय स्टेप बाय स्टेप एक एक करके आपको समझा रहा हूं, बेसिक से बिल्कुल नीचे से, ताकि आपके स्टेप बाय स्टेप आप चलते रहें और आपके बेसिक फंडामेंटल क्लियर हो जाए। क्योंकि कुछ ही दो तीन वीडियो के अंदर हम फिर kundli analysis करेंगे, तो एक एक स्टेप ये जो चीज है अगर आपने पकड़ ली तो बहुत अच्छी तरह से आप कुंडली को समझ पाएंगे, एनालाइसिस कर पाएंगे। तो जैसे कि पहली वीडियो के अंदर हमने बारह राशियों के बारे में चर्चा करी, दूसरे वीडियो के अंदर हमने नौ ग्रहों के बारे में विस्तार से समझा, तीसरी वीडियो के अंदर हमने बारह भाव का क्या महत्व होता है, हर भाव में से क्या देखते हैं, क्या विचार करते हैं, इसके बारे में चर्चा करी। उसके बाद हमने ग्रहों के तत्व को पढ़ा, ग्रहों के प्रकार, राशि के स्वभाव को पढ़ा। तो इसी के प्रकार इसी प्रकार आगे बढ़ते रहेंगे। तीन चार वीडियो के अंदर फिर हम kundli analysis करेंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो भी बहुत महत्वपूर्ण होता है, ऊंच और नीच के ग्रह। इसको भी आपको समझना बहुत जरूरी है। जब हम एनालाइसिस करेंगे कुंडली का तब आप समझ पाएंगे। तो देखिए, अगर हम सरल तरीके से मैं आपको बताऊं तो आप ये समझ लीजिए, जब भी कोई ग्रह ऊंच का होता है तो वो राजा के समान फायदा देता है, उसकी उस ग्रह की दशा अंतर्दशा में आपको फायदा होगा। हालांकि वो फायदा क्या होगा वो हर लगन हर कुंडली से देख के अलग अलग पता चलेगा, पर फायदा जरूर होगा। वो किस तरह का, जैसे सूर्य अगर पांचवें भाव में बैठे हैं तो सुख से रिलेटेड फायदा होगा, जिस भाव में सूर्य बैठे हैं उससे रिलेटेड आपको फायदा होगा। तो ये तो कुंडली जब हम एनालाइज करेंगे तब आपको पता चलेगा, पर फिलहाल आप ये जरूर समझ लीजिए कि सूर्य मेष राशि में हुए तो वो आपको फायदा देंगे। हालांकि वो कितना फायदा, तो वो होगा कि वो कारक है, मारक है, किस भाव में बैठे हैं, किस राशि में, वो हम जब विस्तार से और चर्चा करेंगे। पर क्योंकि जब कुंडली एनालाइज करेंगे तो ये चीज आपको जानना जरूरी है, तो इसको आप समझ लेंगे तो फिर हम एनालाइसिस जब करेंगे कुंडली का आपको दिक्कत नहीं होगी। तो सूर्य जो एक, जहां पे एक, अब बारह राशियां मैंने बताई थी आपको कि टोटल बारह राशियां होती हैं, उसको एक बार फिर विस्तार से मैं आपको बता देता हूं। पहली जो राशि होती है एक नंबर वो मेष होती है, दूसरी जो राशि होती है वो वृषभ होती है, तीसरी जो राशि होती है वो मिथुन होती है, चौथी जो राशि होती है वो कर्क, पांचवी जो राशि होती है सिंह, छठी कन्या, सातवीं तुला, आठवीं वृश्चिक, नौवीं धनु, दसवीं होती है मकर और ग्यारहवीं होती है कुंभ। ये इनका सीक्वेंस फिक्स रहता है। हालांकि कोई भी ग्रह डिग्री के अकॉर्डिंग वो परम ऊंच का भी माना गया है, बट अभी उसको जब हम एनालाइज करेंगे तब समझेंगे। फिलहाल आप इनका बेसिक समझ लीजिए। सूर्य जहां पे एक लिखा होगा उसका मतलब है मेष, मेष राशि में सूर्य ऊंच के होते हैं। तो जैसे यहां पे एक लिखा है, जहां पर भी एक नंबर होगा उस राशि के अंदर सूर्य ऊंच के मानेंगे, ऊंच के माने जाएंगे और सूर्य का आपको फायदा होगा, सूर्य की दशा अंतर्दशा में आपको फायदा होगा, लाभ मिलेगा।
ये जो एक है, ये भाव नहीं है, भाव तो फिक्स रहते हैं। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मैं राशियों की बात कर रहा हूं। जो एक लिखा है ये पहली राशि। इसी प्रकार जहां पे सात नंबर होगा वो तुला राशि होगी और तुला में सूर्य नीच के माने जाएंगे। जैसे ये सात, यहां पे शनि लिखे हैं, अगर यहां पे सूर्य होगा तो इसी में ही अगर राशि में सूर्य स्थित हो तो सूर्य नीच के माने जाएंगे। आपको सूर्य की दशा अंतर्दशा में फायदा नहीं होगा, वरन सूर्य से रिलेटेड आपको दिक्कत होगी। सूर्य जो कि कॉन्फिडेंस के कारक, राजा के कारक होते हैं, घरों में राजा, पिता के कारक, तो सूर्य के जो कारक तत्व होते हैं और सूर्य जिस राशि में बैठेंगे, जिस भाव में बैठेंगे, जहां दृष्टि देंगे, जहां स्थित है, उससे रिलेटेड आपको नेगेटिव इफेक्ट्स देखने को मिलेंगे। अब आगे चलते हैं दोस्तों। चंद्रमा माता के कारक, सुख के कारक, आपके मन के कारक। चंद्रमा अगर दूसरे राशि में जहां दो नंबर लिखा है वहां पे अगर हुए तो वो आपको ऊंच के फल देंगे, यानी वो अपनी दशा अंतर्दशा में आपको फायदा देंगे, लाभ देंगे, उनकी दशा अंतर्दशा में आपको फायदा होगा। जैसे यहां पे दो लिखा है, चंद्रमा यहां पे है तो चंद्रमा ऊंच के हुए। इसी के विपरीत चंद्रमा जहां पे आठ लिखा है वहां पे अगर आ गए, यानी वृश्चिक राशि में अगर आ गए, आठ का मतलब वृश्चिक राशि, तो वहां पे वो नीच के हो जाएंगे। उनकी दशा अंतर्दशा में आपको बहुत नुकसान होगा, फायदा नहीं होगा। और वो नुकसान कैसा, तो वृश्चिक राशि किस भाव में बैठेगी और कहां पे उनकी दृष्टि है चंद्रमा की, इनसे रिलेटेड ही आपको दिक्कत देखने को मिलेगी। वो जब हम एनालिसिस करेंगे तब हम इसके बारे में और विस्तार से पढ़ेंगे। बुध, बुध होते हैं अपनी खुद की राशि कन्या, यानी जो छह नंबर, जहां छह नंबर की जो राशि है कन्या, उसमें वो ऊंच के माने जाते हैं। यानी देखिए छह, जहां पे छह लिखा है कन्या, कन्या राशि में बुध हुए ऊंच के, तो बुध जो कि आपकी वाणी के कारक, बुद्धि के कारक, व्यापार के कारक, छठे में अगर आ गए तो आपको फायदा देंगे। बुध की दशा अंतर्दशा में आपको फायदा होगा। जहां पे बुध बैठे हैं, जिस भाव को कंट्रोल कर रहे हैं, जहां पे दृष्टि डाल रहे हैं, उससे रिलेटेड आपको फायदा होगा। इसी के विपरीत बुध अगर जहां पे बारह लिखा है वहां पे अगर आके बैठ गए, यानी जहां ये बारह है इस नंबर पे अगर बुध आके बैठ जाते हैं मीन राशि में, बारह का मतलब मीन राशि, वहां पे नीच के हो जाएंगे और आपको उनकी दशा अंतर्दशा में फायदा नहीं होगा, दिक्कत आएंगी। दिक्कत कैसी, जहां पे बुध बैठेंगे, जिस भाव में बैठेंगे, जहां दृष्टि डालेंगे, उससे रिलेटेड आपको दिक्कत। इसी प्रकार आगे चलते हैं शुक्र। अब हम शुक्र की बात करेंगे। शुक्र किस में ऊंच के होते हैं? शुक्र जो कि तमाम सुख के कारक, तमाम भौतिक सुख के कारक, वर्तमान में कलयुग में सबसे इंपॉर्टेंट ग्रह माने जाते हैं बहुत से ज्योतिषकार के अकॉर्डिंग। तो वो आपको कैसा, किस राशि में वो ऊंच के होते हैं? तो देखिए जहां पे बारह लिखा है, बारह का मतलब जहां पे बारह नंबर है वो मीन राशि होती है, वहां पे शुक्र ऊंच के होते हैं। उनकी दशा अंतर्दशा में आपको तमाम सुख और जातक को बहुत फायदा होता है। इसी के विपरीत शुक्र जहां छह लिखा हो अगर वहां पे आके बैठ जाए, यानी कन्या राशि में, तो यहां पे वो नीच के हो जाएंगे।
शुक्र को कन्या राशि में नीच का माना गया है, तो वो अपनी दशा अंतर्दशा में आपको फायदा नहीं देंगे, वरन शुक्र से रिलेटेड आपको दिक्कत होगी, उनकी दशा अंतर्दशा में आपको खराब फल मिलेंगे। अब आगे चलते हैं दोस्तों, मंगल की बात करते हैं। मंगल जहां पे दस लिखा होगा, दस नंबर की राशि, उसमें मकर ऊंच के होंगे। दस का मतलब मकर राशि, यहां पे अगर मंगल आ गए तो मंगल हो गए ऊंच के। हर ग्रह उसके सामने जो राशि होगी उसमें वो नीच का हो जाता है। तो सरल तरीके से आप समझ सकते हैं। तो दस यानी मकर में ऊंच का, इसी के विपरीत जो चार है यानी कर्क राशि, चार का मतलब कर्क राशि, कर्क राशि में अगर मंगल आके बैठ गए तो वो हो गए नीच के। फिर वो अपनी अंतर्दशा में आपको फायदा नहीं हो देंगे, वरन दिक्कत देंगे। मंगल जो कि पराक्रम के कारक होते हैं, भूमि के कारक होते हैं, छोटे भाई बहनों के कारक होते हैं। तो मंगल अगर दस, जहां दस लिखा है तो वहां पे मकर राशि में ऊंच के, चार जहां कर्क राशि है वहां पे वो नीच के। जहां मंगल बैठे हैं, जहां वो अपनी दृष्टि डालेंगे वहां से रिलेटेड फायदा हो, फायदा नहीं देंगे। अपनी आने वाली वीडियो के अंदर हम दृष्टि के बारे में भी विस्तार से बात करेंगे। अब दोस्तों आगे चलते हैं गुरु। अब हम चर्चा करेंगे गुरु की। गुरु कर्क राशि में ऊंच के, यानी जहां चार लिखा होगा वहां पे वो ऊंच के हो जाएंगे। गुरु जो कि धन, मान सम्मान, वैवाहिक जीवन और संतान के कारक हैं, तो अगर चार में अगर वो हुए तो ऊंच के माने जाएंगे, फायदा देंगे जातक को, लाभ देंगे। इसी के विपरीत जहां दस लिखा है वहां पे वो नीच के हो जाएंगे, आपको फायदा नहीं देंगे। गुरु की दशा अंतर्दशा में आपको लाभ नहीं होगा, वरन बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। फिर से बताता हूं वो परेशानी क्या होगी। जहां गुरु बैठेंगे हर लगन में उनका अलग अलग प्लेसमेंट होगा, अलग अलग उनको भाव मिलेंगे, उससे रिलेटेड आपको समस्याएं मिलेगी। वो हम हालांकि हर भाव के बारे में, हर राशियों के बारे में, हर ग्रहों के बारे में मैंने आपको बता रखा है, बट आपको जब कुंडली को एनालाइज करेंगे तब एग्जैक्टली सारी चीजें निकल के आएंगी, तब आप चीजों को समझ पाएंगे। आगे चलते हैं दोस्तों, अब हम देखो शनि के बारे में बात करेंगे। शनि, शनि जो सात नंबर होता है तुला, तुला राशि में वो ऊंच के होते हैं। देखिए जहां सात, सात का मतलब तुला, तुला राशि में हुए शनि ऊंच के, यानी शनि की दशा अंतर्दशा में जातक को फायदा होगा। तमाम जहां पे शनि बैठे जहां दृष्टि डालेंगे उससे रिलेटेड जातक को फायदा होगा। इसी के विपरीत जहां पे एक लिखा है, अगर शनि वहां पे हो गए तो नीच के, तो शनि की दशा अंतर्दशा में जातक को बहुत नुकसान होगा, परेशानी होगी। अब आगे बात करते हैं राहु। देखो राहु बहुत से ज्योतिष के अनुसार दूसरी राशि में यानी वृषभ राशि में उच्च के होते हैं और बहुत ज्योतिषकार के अकॉर्डिंग वो तीन यानी मिथुन राशि में वो नीच के होते हैं। तो आप ये समझ लीजिए दोनों ही राशि उनमें अच्छा प्रभाव देते हैं, यानी वृषभ और मिथुन। तो जहां दो लिखा है राहु वहां पे ऊंच के, जहां पे तीन लिखा है मिथुन, इन दोनों राशि में अब राहु ऊंच के।
इसी प्रकार अगर हम और इसी प्रकार आठ और नौ वृश्चिक और मिथुन राशि यानी बिल्कुल अपने सामने, वहां पे वो नीच के हो गए। अब अगर हम केतु की बात करें तो केतु आठ और नौ यानी वृश्चिक और धनु, देखिए राहु आठ और नौ में हमने नीच के कर रखे हैं और दो और तीन वृषभ और मिथुन राशि में ऊंच के दिखा रखे हैं। इसी प्रकार जो आठ और नौ यानी वृश्चिक और धनु राशि के अंदर केतु ऊंच के माने जाएंगे और तीन और दो मिथुन और वृषभ राशि में केतु नीच के माने जाएंगे। ऊंच की राशि में ग्रह अच्छा फल देगा, नीच की राशि में ग्रह अपना खराब फल देगा। तो दोस्तों सरल तरीके से आपको बताने की कोशिश करी। मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपने ज्योतिष सिखाने की श्रृंखला को हम जारी रखेंगे। धन्यवाद।